आप सभी को मेरा राधे राधे। आइए आज हम पंद्रह inch ke yugal Jodi में ये राधा रानी का ये पहले बतला चुके हैं आप लोगों को। आज हम ये जानेंगे जो कोटनुमा बना हुआ है, इसे हम जानेंगे कैसे बनाया जाता है। इसके पहले हम जो अंदर आप लहंगा देख रही हैं, ये हम आप लोगों को बतला चुके हैं, उसका वीडियो हम डाल चुके हैं। तो ये है पंद्रह inch ke yugal Jodi में राधा रानी का लहंगा, बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत सा। और इसके साथ में देखिए ये टोपी हम बनाए हुए हैं, टोपी भी बहुत प्यारा है, बहुत ही खूबसूरत है। तो फिर चलिए देखते हैं कैसे बनता है। इसका लंबाई, चोली का लंबाई चार inch है और घेरा का लंबाई यानी कि कमर से लेकर नीचे तक का लंबाई तेरह inch है। तो इसका टोटल लंबाई आपको तेरह और चार जोड़ लीजिए कितना होता है, टोटल लंबाई उतना है। अगर आप चाहेंगी तो यहाँ आधा एक inch का फर्क इसमें आपको मिल जाएगा देखने को। तो आधा एक inch कोई मायने नहीं रखता है। चलिए सबसे पहले हम इसके लिए चोली बनाएंगे। चोली आप बना लीजिए, चोली का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए चोली हम किस तरह से यहाँ पे बनाए हुए, बाँह बनाए हुए हैं और चोली में बाँह का लंबाई भी आप साढ़े चार या पाँच inch दे सकती हैं। चोली हम यहाँ तक बनाकर कंप्लीट किए हुए हैं। इसके बाद यहाँ से हम बनाना घेरा शुरू किए हुए हैं। तो यहाँ से हम देखिए किस तरह से बनाए हुए हैं, इसे हम अभी आप लोगों को यहाँ पे बतलाएंगे। तो इसके लिए हम यहाँ ये चीज़ हटा लेते हैं, क्योंकि ये जो ऊपर से अंदर से लहंगा माता रानी का है, जिसमें राधा रानी अंदर से लहंगा पहनेगी, ये वाला पहनेंगी और ऊपर से इसे डाला जाएगा। तो ये तो हम बतला चुके हैं। चलिए इसे हम हटा लेते हैं। इस पे देखिए हम डोरी यहाँ पे डाले हुए हैं रेडीमेड और साथ में टीप बटन डाले हुए हैं। आप चाहें तो टीप बटन डालकर, डोरी डालकर इसे कंप्लीट कर सकती हैं। तो फिर चलिए हम आप देखते हैं कैसे बनता है। तो देखिए यहाँ पे इसे हम बनाए हुए हैं किस ढंग से। सबसे पहले तो ये समझिए कि यहाँ पे हम डोरी डाले हुए हैं। डोरी हम दोनों में डाल चुके हैं, जो कृष्णा जी का है उसमें भी डाले हैं और जो राधा रानी का है उसमें भी डाले हुए हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम एक लाइन बना लेंगे। ये एक लाइन बना लेने के बाद में, ये एक लाइन बना लेने के बाद में हम एक बीच करते हुए, देखिए यहाँ पे एक चेन बीच करते हुए दूसरे चेन से एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए यहाँ पे हम अच्छी ढंग से समझेंगे। देखिए ये एक लाइन हम बना लिए, एक डबल क्रोशिया। ये दूसरा लाइन जो हम बनाएंगे इस कलर से, इस पे हम एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक बीच करेंगे। कान्हा जी का जो हम बनाए थे उसमें दो बीच किए थे, इसमें हम एक चेन बीच करेंगे और इस चीज को बनाकर पूरे लाइन में कंप्लीट कर लेंगे, ये चीज बनाकर।
कंप्लीट कर लेने के बाद जब हम अगला बनाएँगे तो अगला भी देखिए इसी चीज़ को रिपीट करेंगे। दो लाइन हम सेम इसी चीज़ को रिपीट किए हुए हैं। और ये जो तीसरा लाइन आपको आता है, यहाँ पे हम प्रत्येक में, यहाँ एक भी हम एक डबल क्रोशिया नहीं किए हुए हैं, सबों में हम दो दो डबल क्रोशिया बनाए हुए हैं। देखिए तीसरा जो ये आता है इस पे दो डबल क्रोशिया, एक चेन, दो डबल क्रोशिया, फिर से यहाँ पे एक चेन लेंगे, दो डबल क्रोशिया, एक चेन, दो डबल क्रोशिया, फिर से यहाँ एक चेन लेंगे। इसी तरह से इसे हम कितना लाइन में बुनेंगे, एक दो तीन चार, चार लाइन हम बुनकर कंप्लीट करेंगे, दो दो डबल क्रोशिया, चार लाइन बुनेंगे। पांचवा लाइन में हमें क्या करना है, तीन तीन डबल क्रोशिया बुन लेंगे। देखिए यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया है, फिर यहाँ भी तीन डबल क्रोशिया है, एक चेन तीन डबल क्रोशिया, फिर यहाँ पे एक चेन लेंगे, फिर तीन डबल क्रोशिया, एक चेन तीन डबल क्रोशिया। अब इसी चीज को हम बीनते चले जाएँगे कितना लाइन में, एक दो तीन, काफी लंबा है ये, तीन के बाद चार पाँच छ सात, सात लाइन हम इस तरह से बुन लेंगे। और आठवां लाइन जो हम बुनेंगे उसमें एक बार, यानी एक बार हम चार डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया है, तीन डबल क्रोशिया, एक चेन, तीन डबल क्रोशिया, और इसके बाद है चार डबल क्रोशिया, एक चेन, चार डबल क्रोशिया। ये एक लाइन हम बुनेंगे। फिर अगली लाइन से हम प्रत्येक में चार चार बुनेंगे। देखिए आप यहाँ पे सबों में हम चार चार बुने हुए हैं। <clears throat> देखिए लास्ट तक हमारा चार चार डबल क्रोशिया गया है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लाइन हमारा चार चार डबल क्रोशिया गया है, जिसमें कि एक में हम कलर चेंज किए हैं, यानी छठा लाइन में हम कलर चेंज किए हैं। और इसके बाद इस पे हम कलर फिर से जो पहले बना रहे थे उस कलर को यहाँ पे लाएं। और इसके बाद लास्ट लाइन जो हम बुनेंगे, जैसा कि हम कृष्णा जी का आप लोगों को बतला चुके हैं, यहाँ पे हम आठ डबल क्रोशिया बुनेंगे, यहाँ लाके जोड़ेंगे, फिर आठ डबल क्रोशिया, फिर यहाँ लाके जोड़ेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसे बनाते चले जाएँगे। अब एक बार आप इसे अच्छी तरीके से देख लें, जैसे कि देखिए यहाँ से देख लें, आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप कहीं भी आप समझ नहीं पा रही हैं तो यहाँ पे आपको समझ में अच्छी तरह से आ जाएगा। तो इस तरह से हम इसे तैयार किए हुए हैं। तो इसका यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक का लंबाई हम तेरह इंच डाले हैं और चोली का जो लंबाई है चार इंच है और चौड़ाई भी चार से सवा चार, साढ़े चार इंच रखें और ये बाह का लंबाई साढ़े चार से पाँच इंच रख सकती हैं आप, जितना लंबा डालना चाहती हैं। इसके बाद फिर हम यहाँ पे आउटलाइन डाले हुए हैं, जैसा कि कृष्णा जी का में हम बनाए हुए थे। बिल्कुल सेम तरीके से हम बनाए हुए हैं। देखिए, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इस जगह से हम बनाना स्टार्ट करेंगे और इसे बनाते चले जाएँगे। देखिए, बनाते हुए हम गला तक आएँगे, फिर यहाँ भी हम दो चेन ले लेंगे, फिर से ये गला का बना लेंगे। गला का बनाने के बाद फिर से यहाँ दो चेन लेंगे, फिर से ये एक साइड का बना लेंगे। एक साइड का बनाने के बाद हम इस चीज़ को यहाँ पे बना लिए हैं और लास्ट लाइन जो है हमारा है ये बना लिए। बनाने के बाद ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से ये राधा रानी का लहंगा बनकर, लहंगा के ऊपर से पहनने का जो कोटी होता है ये बनकर आपको कंप्लीट हो जाएगा। अब आप चाहें तो यहाँ डोरी डाल सकती हैं, यहाँ पे एक चाहे तो टिप बटन डाल सकती हैं या हुक डाल दें। टिप बटन डालने से एक पर एक चढ़ जाएगा तो ये खूबसूरती साफ नजर नहीं आएगा। तो आप एक हुक डाल दे सकती हैं इस स्थान पे। और ये डोरी तो आपकी इच्छा अनुसार है, अगर आप इसे टाइट करना चाहती हैं तो यहाँ ना बांधकर पीछे की ओर ले जाएं, ये दोनों को पीछे की ओर ले जाएं और पीछे की ओर ले जाकर बांध दें तो आपका इसका जो ये, ये चीज़ रहेगा ये देखने में भी सुंदर लगेगा। आवश्यकता अनुसार आप वहाँ पे टाइट कर लें। तो इस तरह से ये राधा रानी का लहंगा बनकर यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। देखिए बिल्कुल सरल तरीके से हम यहाँ पे बनाए हुए हैं। फिर से आप लोगों को एक बार हम बतला देते हैं। देखिए एक दो दो लाइन हम बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया एक चेन एक डबल क्रोशिया दो लाइन बनाएंगे। इसके बाद एक दो तीन चार, चार लाइन हम बनाएंगे, दो दो डबल क्रोशिया प्रत्येक में, दो दो डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया एक चेन दो डबल क्रोशिया, ये हम चार लाइन बना लेंगे, एक दो तीन चार। और उसके बाद अगला लाइन में हम तीन तीन डबल क्रोशिया करेंगे, जैसा कि यहाँ किए हैं। देखिए तीन डबल क्रोशिया एक चेन तीन डबल क्रोशिया, फिर तीन डबल क्रोशिया एक चेन तीन डबल क्रोशिया, ये कितने लाइन तक हम बनाएंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात एक आठ, आठ लाइन बिनेंगी आप तीन डबल क्रोशिया प्रत्येक में, और नौ लाइन, नौ लाइन आप तीन डबल क्रोशिया प्रत्येक में बुने। इसके बाद अगला से आप बुनेंगी यहाँ पे एक दो तीन चार, चार डबल क्रोशिया, तो ये कितना लाइन जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लाइन, जिसमें कि छठा लाइन हम कलर चेंज करेंगे, ये सातवां लाइन उसके बाद फिर से इसी कलर को यहाँ ले आएंगे। और ये जो हम लास्ट में यहाँ बनाए हुए हैं ये आठ डबल क्रोशिया एक चेन आठ डबल क्रोशिया, यानी बीच में चेन नहीं लेना है हमें, आठ डबल क्रोशिया जब हम बनाएंगे तो यहाँ पे जोड़ लेंगे, फिर से आठ डबल क्रोशिया बीचों बीच से बनाएंगे, यहाँ जोड़ेंगे। तो इस तरह से ये आपका बनकर कंप्लीट हुआ है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।